दोस्तों, maheshwari rasoi में आज बनने वाली है एक बहुत ही कॉमन रेसिपी और वो है दाल palak ke pakode. परंतु फ्रेंड्स, क्या होता है जब कभी हम दाल palak ke pakode बनाते हैं तो कई बार तो वो बहुत ज़्यादा सोगी हो जाते हैं, या कई बार वो बहुत ज़्यादा ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, या ठंडे होने के बाद में उतने क्रिस्पी नहीं रहते। तो आज मैं आप लोगों के साथ एकदम परफेक्ट रेसिपी शेयर करूंगी और इसके अंदर एक स्पेशल चीज़ जाती है, वो क्या है ये वीडियो में देखेंगे। तो चलिए बहुत ही फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्यारे प्यारे से कमेंट जरूर करें और साथ ही वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल maheshwari rasoi में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
दोस्तों, आपने पालक के पकौड़े बहुत बार बनाए होंगे। नॉर्मली हम बेसन के साथ ट्राई करते हैं, लेकिन आज हम बनाएंगे यही पकौड़े मूंग की दाल के साथ में, जिससे खाने में बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो बस ये मैंने 1 कप जितनी मूंग की दाल ले लिया है और इसे 3 से 4 घंटे के लिए आप नॉर्मल पानी में भिगो दें। कभी भी जल्दबाजी में गर्म पानी में ना भिगोएं, उससे दाल फूल तो जाती है लेकिन उतना बढ़िया टेस्ट नहीं आता और कलर भी पूरी तरह से ख़राब हो जाता है। मूंग की दाल के साथ अगर पकौड़े बनाते हैं तो टेस्टी तो बहुत बनते हैं, लेकिन थोड़ी सी देर बाद एक तो वो थोड़े सोगी से हो जाते हैं और उतने कुरकुरे नहीं बनते। तो इसमें फ्रेंड्स एक और स्पेशल दाल जाएगी, तो वो है 1/4 कप जितनी चने की दाल। आप ये थोड़ी सी चने की दाल डालें और आप फिर पकौड़ा का कमाल देखें, ज़बरदस्त बनेंगे। तो उस दाल को भी मैंने 3-4 घंटे के लिए भिगो दिया था और अब दोनों दालों का हम पानी ड्रेन आउट कर देंगे। तो जितने इन दोनों दालों का पानी ड्रेन आउट होता है उतना ही हम पकौड़ों के लिए एक स्पेशल मसाला बनाएंगे। तो उस मसाले के लिए गैस ऑन करी और उसके ऊपर एक मैंने चौड़ा सा पैन रख दिया है। तो मसाले में हम पहला मसाला जो लेने वाले हैं वो है 1 टेबलस्पून जितना होल धनिया। इसका जो हल्का दरदरा सा टेस्ट आता है ना, गजब का लगता है। तो बस इसे हल्का सा गर्म कर लें और इसके साथ ही हमें ज़रूरत होगी 8-10 काली मिर्चों की। आधा चम्मच जितना मैंने जीरा ले लिया है और इन सब मसालों को आपको हल्का हल्का सा गर्म कर लेना है, ना तो बहुत ज़्यादा कलर चेंज करना है ना बहुत ज़्यादा धुआं उठाना है। और 1 टेबलस्पून जितनी हम लेंगे सौंफ। अगर आपके पास साबुत सौंफ है तो उसका इस्तेमाल करें, आज मेरे पास साबुत नहीं है तो मैंने पाउडर ले लिया है। हल्का सा दरदरा ही पाउडर है और इन सब मसालों को हल्का हल्का सा हम गर्म कर लेंगे। और जैसे ही मसाले अच्छे से गर्म हो, बढ़िया से खुशबू आने लगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसे आप थोड़ा सा दरदरा सा कूट लीजिए। बहुत ज़्यादा आपको इसका पाउडर नहीं बनाना है। अगर मिक्सी में चला रहे हैं तो पल्स मोड पर सिर्फ एक बार चला लें। और लीजिए बढ़िया सा पाउडर तैयार है। तो अब ले लिया एक मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में हम डाल देते हैं 6-7 कलियाँ लहसुन की। अगर लहसुन खाते हैं तो ज़रूर डालें और नहीं खाते हैं तो पूरी तरीके से स्किप कर दें। और ये 5-6 मैंने हरी मिर्चें ली हैं, ये कम तीखी हैं, 5-6 लिए हैं। अगर आप तीखा कम खाते हैं या मिर्चें ज़्यादा तीखी हैं तो क्वांटिटी कम कर सकते हैं। और तो पहले दोनों चीज़ों को हल्का सा दरदरा कर लिया और उसके बाद डाली चने की दाल और चने की दाल को भी हल्का सा दरदरा कर लिया। फ्रेंड्स, इसमें आपको पानी नहीं डालना है, अगर ज़रूरत पड़ती है तो 1-2 चम्मच पानी डालिए। और चने की दाल और लहसुन और मिर्च को पहले एक बार चला लीजिए, क्योंकि चने की दाल थोड़ी सी हार्ड होती है और मूंग की दाल होती है सॉफ्ट। अगर आपने दोनों को एक साथ पीसा तो बहुत ज़्यादा आपका फाइन सा पेस्ट तैयार हो जाएगा और उससे आपके पकौड़े उतने बढ़िया नहीं बनेंगे। तो बस मूंग की दाल डाल के भी मैंने उसे पीस लिया है और आप देख सकते हैं कि हल्का सा दरदरा सा है। आपको दाना तो फील नहीं होगा, लेकिन पता चलेगा कि हाँ हल्का सा दरदरा है। तो उसके लिए एक तो आपको एकदम कम पानी के साथ पीसना है, या हो सके तो बिना पानी के साथ पीसिए, और तो उससे आपके जो dal ke pakode बनेंगे ना बहुत ही बढ़िया टेक्सचर के बनेंगे। अब बारी है इस मिश्रण को थोड़ा सा एयरी करने की, तो उसके लिए आप बस इस तरीके से इसे एक ही डायरेक्शन में कंटिन्यूस करीब 2 से 2.5 मिनट तक चलाएं। हो सकता है आपके हाथ दर्द हो जाए तो बीच बीच में आप रुक सकते हैं। और ये देखिए आपको पता चल रहा होगा कि अब दाल का टेक्सचर एकदम चेंज हो चुका है। इसमें ना तो आपको इनो डालना है, ना सोडा डालना है, ना बेकिंग पाउडर डालना है, ना दही डालना है, ना मलाई डालनी है। बस ऐसे ही आप इसे फेंटते जाएं। और ये देखिए जब इसका टेक्सचर एकदम चेंज हो जाए, आप इसमें डालिए टेस्ट के हिसाब से नमक। नमक थोड़ा सा देख के डालिए, क्योंकि हम बना रहे हैं पालक के पकौड़े और पालक का जो टेस्ट होता है थोड़ा सा सॉल्टी होता है। तो ये थोड़ी सी हल्दी डाल दी, 1 टेबल स्पून डाल दिए मैंने चिली फ्लेक्स, और ये गया मसाला जो हमने तैयार किया था वो सारा मसाला डाल दिया और अब अच्छे से मिक्स कर लिया। फ्रेंड्स, मिक्स करने के से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये काफ़ी फूला फूला सा है, यानी एकदम परफेक्ट फिट कर तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर अब आप प्याज खाते हैं ना तो आप इसमें डाल सकते हैं एक बड़े साइज का प्याज और उसे एकदम बारीक बारीक चॉप कर लें। और अगर प्याज नहीं खाते हैं, लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और हम इसमें डालेंगे खूब सारा पालक। तो एकदम पालक को अच्छे से वॉश कर लिया और बारीक सा कट कर लिया। थोड़ी सी मेथी डाल दी एकदम बारीक कटी हुई, और ये गया खूब सारा हरा धनिया, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। लेकिन पहले थोड़ा पालक डालेंगे और एकदम हल्के हाथ से आप इसे मिक्स कर लें। आपको जैसे हम आटा गूँथते हैं ना मसल मसल के, वैसे इसे नहीं गूँथना है, एकदम हल्के हाथ से बस इस तरीके से उलट पलट लें। और जब पालक, मेथी और धनिया अच्छे से मिक्स हो जाए, आप इसमें बचा हुआ पालक भी डाल दें। जितना सारा पालक आप इसमें अच्छे से मिला सकें बस उतना पालक आप डाल दें। मैंने करीब आधी गुच्छी जितना पालक इसमें डाल दिया है और इसी समय चेक कर लेते हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट है, बॉल बन रहा है, तो यानी हमारे पकौड़े जो बनेंगे एकदम ज़बरदस्त बनने वाले हैं। फ्रेंड्स, दोनों दालें अच्छे से फूली हुई हैं तो बहुत ज़्यादा इसे रेस्ट पे रखने की ज़रूरत नहीं है, बस 2 मिनट के लिए एक साइड से रख देते हैं। और 2 मिनट में ही हम बनाएंगे 2 मिनट वाली चटनी, जो बन तो 2 मिनट में जाएगी पर टेस्ट बहुत बढ़िया होगा।
तो उसके लिए मैंने ले लिया है ये हरा धनिया आधा गुच्छी जितना, और उसमें डाल दी 6-7 कलियाँ लहसुन की। अगर लहसुन खाते हैं तो ज़रूर डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। और उसके साथ ही मैंने 5-6 हरी मिर्ची ले ली हैं, ये तीखी वाली मिर्चें हैं। और हाफ टी स्पून जितना जीरा लिया, 1 टीस्पून मैंने ले लिया है अमचूर पाउडर, और टेस्ट के हिसाब से नमक या एकदम लिमिटेड मसाले आपको डालने हैं। इसे बढ़िया टेक्सचर देने के लिए और चटनी काली ना पड़े, पानी ना छोड़े, तो उसके लिए मैं इसमें डाली हूँ 2 टेबल स्पून जितनी आलू भुजिया। और थोड़ा सा पानी डालकर आप इसे हल्का सा दरदरा पीस लें, बहुत ज़्यादा आप इसे फाइन ना पीसें। तो ये देखिए हल्की सी दरदरी सी चटनी तैयार हो गई है। इस तरीके की चटनी बनाई है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट करती है। तो चलिए आप इसे अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और इस समय फ्रेंड्स चटनी जो है काफ़ी गाढ़ी है, तो बस मिक्सी के जार को धोकर पानी डाल दिया। इसमें आपको कोई तड़का लगाने की ज़रूरत नहीं है, परफेक्ट चटनी तैयार है। और सिर्फ यही 2 ही मिनट हुए हैं। इधर का वाला जो घोल रखा था इसे भी देख लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून जितना गर्मा गर्म कुकिंग ऑयल, जिसे मैंने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया है। और बस अच्छे से मिक्स कर लिया। मसलना इस समय भी आपको बिल्कुल भी नहीं है। और मीडियम गर्म ऑयल में हम एक एक करके इस तरीके से पकौड़े छोड़ेंगे। और जब आप देखें कि आप पहला पकौड़ा छोड़ें और बहुत सारे बबल उठने लगे, तो इसका मतलब है कि हमारा जो ऑयल का टेम्परेचर है एकदम परफेक्ट है। तो बस जितने एक बार में आए आराम से डाल दिए। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा ऑयल लेते जाएंगे, पकौड़े के ऊपर डालते जाएंगे, जिससे ऊपरी वाला सरफेस भी है थोड़ा सा सिक जाएगा। और जब ऊपर से भी पकौड़े हल्के हल्के से सिक जाएं, आप उसे टर्न कर दीजिए। इन पकौड़ों को एक बैच सेकने में करीब आपको 6 से 7 मिनट का लग जाएगा और तब आपको ये वाला कलर मिलेगा। काफ़ी गोल्डन से और एकदम हरे भरे से हमारे पकौड़े तैयार हुए हैं। देखने से ही अंदाज़ा पड़ रहा है काफ़ी क्रिस्पी हैं। तो चलिए अभी ने कर लिया डिश आउट और सर्व करते हैं टमाटो केचप और अपनी स्पेशल चटनी के साथ में। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि पकौड़े देखने से तो पता चल ही रहा है कि काफ़ी क्रिस्पी हैं, अंदर से एकदम सॉफ्ट है। मूंग की दाल, पालक, मेथी, धनिया और अपने ज़बरदस्त मसाले का टेस्ट है। टमाटो केचप के साथ सर्व करें और या फिर सर्व करें आप इस हरी वाली चटनी के साथ में, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट करते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये दाल पालक के पकौड़े की परफेक्ट रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। एक बार सर्दियों में ट्राई करेंगे या बरसात में ट्राई करेंगे और फीडबैक में मुझे ज़रूर बताएंगे कि पकौड़े आपको कैसे लगे।